मैं हूं आपका दोस्त और host from doctor R K T V meditonic. आज हम ऐसी दवाइयों के बारे में बात करेंगे जो प्रेग्नेन्सी में Safe होती हैं। ऐसी कौन सी कौन सी दवाइयां हैं जो प्रेग्नेन्सी में Safe मानी जाती हैं।
सबसे पहला medicine होता है एंटीबायोटिक की अगर हम बात करें तो एंटीबायोटिक्स के अंदर सिफ्लाक्सिन, सिफ्लैक्सिन एक ऐसी दवाई होती है जो प्रेग्नेन्सी में Safe माना जाता है। दूसरा इसके अलावा होता है सिफ्राडिन, ये भी प्रेग्नेन्सी में Safe माना जाता है। इसके अलावा होता है सिफिक्सिम, सिफिक्सिम भी प्रेग्नेन्सी में Safe माना जाता है। शिफोटॉक्सिम भी प्रेग्नेन्सी के अंदर Safe माना जाता है। इसके अलावा एजिथ्रोमाइसिन जो कि प्रेग्नेन्सी में यूज कर सकते हैं, सेफ्ट्रियाक्सोन जो कि मोनोसेफ के रूप में आता है, ये भी प्रेग्नेन्सी में यूज किया जा सकता है। इसके अलावा एमोक्सिसिलिन, एमोक्सिसिलिन भी प्रेग्नेन्सी में यूज किया जा सकता है। अब ये हुई एंटीबायोटिक्स की बात। देखिए एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं। एंटीबायोटिक्स का मतलब होता है जो दवाइयां बैक्टीरियाज पर काम कर रही हों, वायरसेस पर काम कर रही हैं, उन्हें हम एंटीबायोटिक्स दवाइयां कहते हैं। ओके, अब यहां पर हम बात करें एंटी अल्सर ड्रग्स के बारे में, यानी कि ऐसी कौन सी कौन सी दवाइयां हैं जो प्रेग्नेन्सी में अल्सर्स के लिए उपयोग की जा सकती हैं। इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पर सबसे पहला होता है रेनिटिडिन। रेनिटिडिन प्रेग्नेन्सी में Safe होता है, लेकिन इसे अब यूज नहीं किया जाता क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको वेन कर दिया गया है। इसके अलावा दूसरा यूज होता है लेंसोप्रोजोल। लेंसोप्रोजोल भी प्रेग्नेन्सी में यूज किया जाता है, कोई साइड इफेक्ट इसके देखने को नहीं मिलते हैं, इसको भी प्रेग्नेन्सी में अच्छे से यूज किया जाता है। इसके अलावा होता है गैविस्कॉन। गैविस्कॉन जो medicine है एंटी अल्सर है और ये भी प्रेग्नेन्सी में Safe होता है। इसके अलावा होता है सुक्रालफेट। सुक्रालफेट भी प्रेग्नेन्सी में उपयोग किया जाता है, यानी कि ऐसी दवाइयां जो अल्सर्स को ठीक करें या अल्सर्स को कम करें उन्हें हम एंटी अल्सर medicine या एंटी अल्सर ड्रग्स कहते हैं। तो ये कैटेगरीज हमने जान लिया। इनके डोजेस के बारे में एक अलग वीडियोस में जानेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसके डोजेस क्या होते हैं प्रेग्नेन्सी में भी, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। अब अगर बात करें इसके अलावा एंटी एलर्जिक के बारे में, तो एंटी एलर्जिक दवाइयां ऐसी कौन सी कौन सी एंटी एलर्जिक दवाइयां होती हैं जो प्रेग्नेन्सी में उपयोग कर सकते हैं। एंटी एलर्जिक दवाइयों का मतलब होता है जो दवाइयां एलर्जी को ठीक करें, जैसे हिस्टामिन रिलीज होता है तो उसे कम करें, और हिस्टामिन जब रिलीज होगा तो आपको काफी सारी एलर्जी के सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। तो एंटी एलर्जिक दवाइयां कौन सी कौन सी होती हैं जो प्रेग्नेन्सी में उपयोग कर सकते हैं, गर्भावस्था में उपयोग कर सकते हैं। सबसे पहला होता है डाइफेनहाइड्रामिन। डाइफेनहाइड्रामिन को प्रेग्नेन्सी में उपयोग किया जा सकता है। इसके अलावा होता है लिवोसिट्राजिन। लिवोसिट्राजिन को भी प्रेग्नेन्सी में यानी गर्भावस्था में उपयोग किया जा सकता है। इसके अलावा लोराटिडिन यानी कि ये भी एक एंटी एलर्जिक दवाई है जिसे प्रेग्नेन्सी में सेफ माना जाता है, यूज किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों होता है एनाल्जेसिक्स। एनाल्जेसिक्स का मतलब होता है दर्द निवारक दवाइयां, ऐसी दवाइयां जो दर्द को कम करती हैं, पेन किलर जिन्हें हम बोलते हैं, पेन रिलीवर जिन्हें हम बोलते हैं, इन दवाइयों को मेडिकल लैंग्वेज में एनाल्जेसिक्स कहा जाता है। इसमें सिर्फ और सिर्फ पैरासीटामोल यूज किया जाता है जो कि सेफ माना जाता है। पैरासीटामोल प्रेग्नेन्सी में आसानी से उपयोग किया जा सकता है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है। ओके, प्रेग्नेन्सी के अलावा कई सारी दवाइयां आती हैं जैसे कि आइबुप्रोफेन है, ठीक है, इसके अलावा और भी कई सारी medicine आती हैं जो फीवर के लिए उपयोग की जाती हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पैरासीटामोल इसमें उपयोगी होता है जो कि सिर्फ, अ, ओरल दिया जाना चाहिए। ओके, ये चीज हमें ध्यान रखनी होगी। अब अगर हम बात करें दोस्तों एंटी इमेटिक्स के बारे में, एंटी इमेटिक्स यानी कि ऐसी दवाइयां जो उल्टियों को रोकती है, वोमिटिंग को रोकती है, ऐसी दवाइयां जो वोमिटिंग्स को रोक रही है और अगर प्रेग्नेन्सी में उपयोग करने चाहिए तो कौन सी कौन सी दवाइयां हैं जिन्हें आप यूज कर सकते हैं। सबसे पहला होता है डॉक्सिलामिन। डॉक्सिलामिन जो दवाई है इसे प्रेग्नेन्सी में उपयोग किया जा सकता है। इसके अलावा डिमीहाइड्रीनेट medicine को भी, जिसे हम ग्रेविनेट के नाम से जानते हैं, ये भी प्रेग्नेन्सी में सेफली यूज किया जा सकता है। इसके अलावा ऑन्डेनसेट्रॉन यानी कि ऑन्डेन के नाम से, जिसे हम एमसेट के नाम से जानते हैं इंजेक्शन को, उसको भी प्रेग्नेन्सी में आप उपयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक छोटा सा वीडियो जो कि प्रेग्नेन्सी में कौन सी कौन सी दवाइयां उपयोग होती हैं, मुझे लगता है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। इस तरह के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, हम इस तरह की वीडियोस आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thanks for watching, have a nice day.